देखे इस परकार के बयानों को मैं पूरी तरह से नकारता हूँ दिखकारता हूँ और एसे समय में जब रामलला का भब्बे मंदिर बन करके तैयार हो गया है और 22 जनवरी को जिस मंदिर के लिए 500 साल लड़ाई हुई है और सोतंतर भारत की इतिहास में भी 1949 से ही आंदोरन हो गया था और रामलला ताले में बंद थे उनको बाहर निकाल करके रामलला का भब्बे मंदिर बनाने का अनेक आउसर आया था और एसे समय में इस परकार के बयान को देना मतलब स्री अखलेश यादो जी का निश्यत तोर से यहां बहुत मैं इसके लिए उनकी निंदा भी करता हूं चुकि जो बोलते हैं उनके कोई भी नेता वहां स्री अखलेश यादो जी का लिखा हुआ क्यों पढ़ते हैं रट्टू तोंता हैं एक सब्द कम जेदा नहीं बोल सकते यह बुलवाया जाता है इसलिए बोले इसलिए कि आप सवाल पूंच करके उनको महत दे रह है इसलिए बेहां देता है